संस्क्रित की इस कक्षा में सभी छात्र छात्राओं का हार देख स्वागत है। प्रिये छात्रों आज आपको मैं कक्षा नवम के पाठ सूम प्रभम का सारांश हिंदी में बताऊंगे। और मेरा प्रियत्न यह रहेगा कि आप उस पाठ के सार को समझ सकें जिससे की उसका संस्क्रित से हिंदी अनुभात करने में आपको किसी प्रकार के कठिनाई का अनुभब ना हो। तो सरपधम में आपको बताना चाहूंगी कि इसके लेखक कौन है। इसके लेखक हैं राधा वल्लब त्रेपाठी। और ये एक एक अंक्य है। एकांकी हम किसको बोलते हैं, एक अंक का जो नाटा को वह एकांकी कहलादा है, तो सोम प्रभम भी सिर्फ एक अंक का है, और राधा वल्लब त्रेपाठी का एक नाट्टे संग रह था, जिसका नाम था प्रेक्षन सप्तकम, तो उसमें से ही इस नाटक, इस एकांकी सोम प्रभम को आपके पाठी क्रम में रखा गया है, तो यह नाटक, यह एकांकी मुक्य रूप से दहेच प्रथा पर आधारित है, आएए अब हम इस नाटक का सार देखी क्या है, लेकिन उससे पहले हमें यह भी देखना पड़ेगा, कि इसके मुख्य पात्र कौन-कौन से हैं, देखे विम्ला, विम्ला कौन हैं, कि एक बहू है, और आप यह मान लिजे, कि एक मुख्य पात्र है, कहानी पूरी उसी के चारो तरफ भूमती है, उसके बाद सूम प्रभा, सूम प्रभा विम्ला की बेटी है, तीसरा इसमें दिखा रहे हैं, पात्र तीन और चार एक साथ लिखे हैं, मैंने सास ससूर, विम्ला के सास ससूर, जो बहुत क्रूर हैं, और दहेज लो भी हैं, और पांचमा आता है, पुरुष निरिक्षक, यह कौन है, यह पुलिस सूप्रिटेंडेंडेंट, आप कहे सकते हो, वह है, जिसका रोल, जिसक की भूमिका आंत में आएगी, और नाटक को एक प्रभावशाली आंत देगी, तो अब हम शुरू करते हैं, इसकी स्टोरी, इसकी कहानी, क्या है इसमें, कि नाटक की शुरुवात होती है, कि सुभा सुभा का समय है, और विम्ला घर के कारों में लगी हुई है, तब ही उसक तौ हम विम्ला उससे बॉलती है, शिगृता करो तुम्हें विद्याले जाना है, लेकिन बच्ची छोटी है, उसका विद्याले जाने का मोड ही नहीं है, पर उमा का कहना है कि विद्याले जाना तो जरूरी है, अभी वो प्राते कालीन अन्ने कारों में लगी हुई है पिमला तभी उसको अपनी सास की करकश आवाज सुनाई देती है जो उसे पूछती है कि वो कहा है और क्या कर रही है तो उसका कहना होता है कि मैं सुभा के सभी क्रिया क्लापों को कर रही हूं सभी कारियों को पूरा करने का प्रत्न कर रही हूं सास का कहना है अच्छा सुभा के काम कर रही हो तो सुभा की चाय कहा है चाय तो नहीं बनाई तुमने अभी अब चाय की तैयारी में भी वो है और इसी बीच सास उसे तरह तरह से ताने कसती है और बोलती है कि तुम्हारे प पर यह बात द्यान रखने होगे है कि एविमला क्या कहें है हमके सर्वेस भी गड़ती है कैसे पता चलता है यह क्योंकि इस बीच में सास ही उसको ताना मारती है और बोलती है कि तुम अपनी तंखा पर गमन मत करना कि तुम्हारी तंखा आती है मैं तो उस पर थोकती हूं और तुम्हारे पिता ने तो हमें कुछ दिया ही नहीं और बात जब पहुचती है उसके पिता तक तो बोलती है बहु का खहना है आप किसी भी बात को मेरे पिता तक लेकर मत जाएए वह उसका माम इस पर बिमला के ऐसा कहने पर सास को और गुस्सा आता है और कहती है देखीगा उसके शब्द उसके वाग्के किस तरह से बोलती है कि तु वहीं जाकर क्यों नहीं मरती इस तरह के शब्द उसमें अपनी बहु के लिए प्रयोक किया है वो भी आज कहीं समय में और जो कितना प्रगधिशी यूग है जिसे हम कह सकते हैं तो आज भी ऐसे हमें कई घर कई ज समय तक परिशान करते रहते हैं जैसा कि नाटक के शुरू में ही पता चला कि बेटी सोम प्रभा की उम्र भी पांच साल है इसका आर्थ है कि विमला कोई बहुत नई नवेली दुलहन नहीं है उसकी शाधी को काफी समय हो चुका है लेकिन सास की तानाकशी अभी उसकी जार था कि अब बहु बोलती है कि जब मेरे पिटाजी आई थे पिछले साल तो आपने मुझे उनके साथ क्यों नहीं बेचा इस पर वो कुछ नहीं बोलती है अब इसी बीच क्या होता है कि उसके ससुर भी आते हैं अंदर आते हैं आवाज लगाते वे कि अरे आज सुबा की चा कहा हैं तो सास तुरूंत बोलती है अरे इसने हमारी बहु को मैंने तो कुछ कहाई नहीं था और इसने क्या करा कि चाय के बरतली तोर डाले इस तरह से उस पर उसके उल्जाम लगाती है आप कह सकते हैं ससुर को भी है सुनकर बहुत क्रोध आता है आप दोनों मिलकर सोचते हैं कि उनके दिमाग में कोई योजना चल रही है जिसको वो एक बार उसको सामने देख रहे हैं बहु को और देखने के बाद फिर अपने की द नंबर समय दिखाया है कोई पांच मिनट या दस मिनट के कामनों नहीं दिखाया द्रश्य दिखाया उसकी बेटी विम्ला की बेटी सोम प्रभा जो विध्याल ले गई थी अचानक से घर लॉट आती है और मा की इस दशा को देख कर कि अभी तक ताना कशी चल रही है मां को मेरे मां को परिशान कर रहे है मेरे दादा दादी वो बहुत परिशान होती है अब उसके दादा दादी का दिखायान सोम प्रभा पर बहुत अधिक नहीं जाता वो क्या करते हैं उसकी मां बिम्ला को सोम प्रभा की मां बिम्ला और उनकी बहु बिम्ला को दोनों एक साथ प मुझे मत पीटो और बेचारी वो छोटी से सोम प्रवा भूलती है बहुत दी में से मां इस तरह से वो कहकर रह जाती है लेकिन कुछ कर नहीं पाते इसी बीच पहग्या करती है कि छोटी लड़की तुरंत दोड़कर ठाने पहुंचती है देखिए यहां उसकी तीवर बुद से बोलती है अपने सारी गटना बताती है पुलिस अध्यक्ष जो भी पुलिस का में लुएक्ती है महाँ पर मुक्य वो लोग के सांद उसके घर आता है जब वो घर आता है पुलिस उनके तो उस समेभी साथ ससूर अपनी बहू को प्रताडित कर रहे हैं और पुलिस को क्या कर रहे हैं वो बोलते हैं हम तो अपनी साधवी बहु का इलाज कर रहे हैं इसकी देखबाल कर रहे हैं तो पुलिस अद्यक्ष का कहना होता हां मैं देख रहा हूं मुझे पता है कि तुम किस तरह का इलाज कर रहे हो या कैसी देखबाल कर रहे हो मुझे इस चोटी बच् पुलिस का व्यक्ति ना आता तो उनका प्रत्निय रहता साससुर का कि विम्ला को रसोई में जाकर जला देना तो वो तो छोटी बच्ची की बुद्धी मत थी उसकी बुद्धी मता थी वो कि उसने इस तरह से अपनी मां को दुष्टों के जाल से बचाया अब बच्ची से उसकी मां पूछती है तुमा जल्दी कैसे आ गई इस पर वो बच्ची बोलती है कि मां मेरा बैग बेफट गया था जोते फटे वे थे सब कुछ अस्त्रेस था इसे लिए अध्या पिकार ने मुझे घर जाने को कहा कक्षा से निकल जाने को कहा और इसी लिए में घर चली आए अब मां अपनी बच्ची को गोद मे लेती है और चुमती है साथ साथ बोलती है ये तुमारी बहादुरी थी ये तुमारे प्रशंसने कारे था जिसके कारण मेरी जान बच गई और यहां आकर यह नएकांकी जाता है तो यह थी हमारी कहानी इस एकांकी की उम्मेद करते हूं कि आप सबको यह बहुत सायक से दोगी पार्ट को समझने में आज के लिए बस इतना ही अगली वीडियो में हम फिर मिलेंगे कुछ नया लेकर आप में वीडियो को शेर कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिए चैनल को बेल आइफन को भी प्रेस कीजिएगा